हेलो मैं हूँ अदीती शेर्मा आज़न बनाने जाएगे कोपोने चोको मैजिक इसके हम यूज़ कर रहे है कोको पॉर्डर, डार्क चोकलेट, वाइट चोकलेट, नारेल कबूरा, चोको चिप्स और इसको और हेल्दी बनाने के हम यूज़ कर रहे है किसी भी लॉकी और किसा अदा स्टार, नैसली मिल्क मेट, एक बत्तन में मैंने गर्म पानी रखा गरम होने के लिए और अब हम इस डार्क चोकलेट को बाउल में डाल लेगे अब हम इसको इसके उपर रग देंगे, मैं थोने के यह हमारी डाप चोकलेट मिल्ट हो गई है अब हम इसको मोल्ड मिलावे देए और यह मोल्ड में मैंने चोकलेट डाल दी है अब मैं इसे फ्रीजर में रख दूँगी सेट होने की ए और इसी तरह हम वाइट चोकलेट को भी मिल्ट करके चोकलेट को वाइट दूइए कपस में डालने के अब हम चोकलेट कपस में तरह करने की लौकी और गाजर की फिल्म्स बना लेते हैं पहले हम एक पैन में एक चमच गी डाले के वाद हम फूरी रौकी डालेगे अब हम इसे चला देगे और अब हम इसमें लिड लगा देगे और इसे थोई देर में धके रहने देगे और बीच बीच में चला देगे अब ये लॉकी पूरी इस तरह से सिख गई है अब हम इसमें दो चम्मच नारिल का बूरा डालेगे और अब हम इसमें मिल्क मेर डालेगे और हम इसमें थोड़े से ड्राइफूट्स डालेगे हैं इसमें थोड़े से ड्राइफूट्स डालेगे हैं हम इसकी गास बंद करेती हूँ इसी तरह हमें गाचर का भी बना जाएं इससे हम थंड़ा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लाइते हैं और अब हम इसे थंड़ा होने के लिए जब तक यह थंड़ा हो रहा है तब तक हम इस कब से चोकलेट को अन्मोल्ड कर लेते हैं इससी तरह मैंने गाचर का भी फिलिंग बना के रखाया अब इससे मिक्सी में डाल लेते हैं अभी हमें इस गाचर की फिलिंग का स्मूर्ट पेस्ट बनाना है अब यह गाचर एकदम स्मूर्ट पेस्ट बन चुका है अब हम इससे पाइपिंग बैग में फिल कर देते हैं लॉक्या थंडी हो गी है अब इसको चोकलेट के कप में फिल कर देते हैं अब हम इससे पाइपिंग बैग से डेकुरेट कर देते हैं अब हम इससे पाइपिंग कर देते हैं हम थोड़ा सा स्पिंकल डालते हैं अब हम इसमें प्लम्स डालेगे और ग्रेप्ष अब हम इससे थोड़े कोको पाइड से डेकुरेट कर देते हैं और यह हमारा कोकोनेट चोको में माजिक प्यार हो गयां माज तेते हैं अब हम चैए प्लमस प्लमस बाते हैं